Welcome दोस्तों, CRIC FANTASY LEAGUE में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम टीम बनाएंगे DhakaT20 match का, जो खेला जाएगा Prime Bank Cricket Club vs Khelaghar Samaj Kallyan Samity के बीच में। आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखा करिए, स्किप मत करिए। जाके एक बार मेरे पिछले प्रिडिक्शन के वीडियो उठा लो, जितने भी मैं वीडियोस डाला हूँ प्रिडिक्शन के, 99% वही प्लेयर परफॉर्म किए हैं जिस प्लेयर के बारे में बोला गया है, और उसी दिन परफॉर्म किए हैं दोस्तों जिस दिन मैच हुआ है। तो दोस्तों अब ये 99% जो प्लेयर परफॉर्म किए हैं दोस्तों, ये आपको डिसाइड करना है कि आपको इनको किस तरीके से यूटिलाइज करना है। मैं मानता हूं कि सभी प्लेयर को आप हेड टू हेड में नहीं ट्राई कर सकते हो, स्पेशली स्मॉल लीग में, बट दोस्तों ये प्लेयर कहीं ना कहीं आपके जीएल विनर होने चाहिए थे। अगर आप इन प्लेयर को जीएल में यूटिलाइज करते या बैकअप टीम बना के खेलते तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपका आ सकता था। तो ये सारी चीज़ें आपको सीखना होगा कि आपको किस तरीके से एक जीएल का अच्छा प्लेयर ट्राई करना है, स्पेशली जीएल में, और दोस्तों उसको कहाँ पे आपको यूटिलाइज करना है, ये सारी चीज़ें आपको डिसाइड करना होगा। प्लस लास्ट मोमेंट पे कौन सा बॉलर पहले बॉलिंग कर रहा है और कौन सा बैट्समैन पहले बैटिंग कर रहा है, ये चीज़ें हम बना के नहीं दे पाएंगे दोस्तों, क्योंकि ये प्रिडिक्शन वीडियो हम मैच स्टार्ट होने के पहले अपलोड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें भी आपके हाथ में है कि आप किस तरीके से अपने, आ, डिसीजन लेते हो। उसके साथ साथ दोस्तों आपको सारी चीज़ें बताई जाती हैं कि इस बॉलर पे आप फर्स्ट बॉल करता है तो रिस्क ले सकते हो, स्पेशली डेथ में करता है, पावर प्ले में करता है, और वो डिसीजन भी आपका होगा दोस्तों। जब पैसा आपको इन्वेस्ट करना है दोस्तों तो डिसीजन भी आपका होना चाहिए, टीम भी आपकी होनी चाहिए। हाँ, जहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन सही तरीके से मिल जाए आप वहाँ से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो about team, about player, about pitch, सारी चीज़ें दोस्तों। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे मैच के स-, अ, बारे में, तो मुझे ऐसा लगता है दोस्तों यहाँ पे KSKS की टीम लॉस करेगी ये मैच, क्योंकि ना तो इनका बैटिंग ठीक है दोस्तों, ना तो इनका बॉलिंग ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है इस मैच में KSKS लॉस करेगी। बट दोस्तों DhakaT20 बहुत ही ज़्यादा अनप्रिडिक्टेड है, कभी भी कुछ भी हो जाता है। तो मैं थोड़ा सा स्लाइट फेवरेट दूंगा KSKS को, बट मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है कि ये मैच PBCC आराम से विन करेगा। इनका बॉलिंग, इनका बैटिंग, इनके ऑलराउंडर दोनों ही बहुत अच्छे हैं। बात करेंगे दोस्तों यहाँ से प्लेयर्स की, तो जय इस्लाम, जय इस्लाम की बात करें, टीम के कप्तान हैं दोस्तों, आपको राइट ही बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। T20 का इनका जो कैरियर है 20.8 का एवरेज है। लास्ट मैच में ये 27 रन किए थे और उससे पहले वाले मैच में 53 किए थे।
नंबर चार पे आपको बैटिंग करते हुए ये बंदा दिख जाएगा और इसका सिलेक्शन परसेंटेज आप देख सकते हो पैंतीस दशमलव नौ दो का अभी का है, बीस का एवरेज ये इसका परफॉर्मेंस रहा लास्ट के दो मैच का दोस्तों। नंबर चार पे आपको बैटिंग करने आएगा तो सामने की जो बॉलिंग है बहुत ही अच्छी है, तो ऐसे प्लेयर को आप ड्रॉप करना चाहोगे स्पेशली स्मॉल लीग में, ऐसे प्लेयर बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। जीरो पे आउट हो जाए दोस्तों आपको माइनस पॉइंट दे दे, लेकिन ये सारी चीज़ें जो निकल के आ रही है यही बताती है कि इस प्लेयर पे हम रिस्क ले सकते हैं। आप कहाँ पे रिस्क लेना है ये डिसीजन आपका होगा। मोहम्मद मिथुन की बात करें दोस्तों तो टीम के बेस्ट बैट्समैन में आते हैं after Tamim Iqbal. Right handed bat करेंगे। इनका टी ट्वेंटी का जो कैरियर है दोस्तों 23.8 का इनका एवरेज है। बात करें नंबर चार पे आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। लास्ट मैच में चौंतीस रन किए थे, उससे पहले वाले मैच में सत्तावन रन किए थे, उससे पहले वाले मैच में 25 रन किए थे। तो अच्छे फॉर्म में है दोस्तों, प्लस इनका एवरेज भी अच्छा है, कैरियर भी शानदार है इनका, तो एक अच्छे कंटेंडर बन जाते हैं स्मॉल लीग में एज अ बीसी। आप इनको ट्राई कर सकते हो, स्पेशली मोहम्मद मिथुन इस टीम के दोस्तों after Tamim Iqbal best batsman है, तो आप एज ए बीसी इनके साथ जा सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों अनमुल हक को। अनमुल हक की बात करें दोस्तों तो इसका टी ट्वेंटी कैरियर जो है वो बाईस दशमलव सात का एवरेज है। बात करेंगे दोस्तों ये आपको राइट हैंडेड बैट करते हुए दिख जाएंगे। नंबर तीन पे बैटिंग करते हैं। लास्ट मैच में ग्यारह रन, उससे पहले वाले मैच में सोलह रन, उससे पहले वाले मैच में तीन रन किए हैं। फॉर्म में बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन प्लेयर शानदार है दोस्तों, कभी भी अच्छा कर सकता है। प्लस इसका बैटिंग ऑर्डर भी बहुत अच्छा है नंबर तीन। तो आप ऐसे प्लेयर को स्पेशली जीएल में as a captain, as a captain try कर सकते हो दोस्तों। ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है स्पेशली जीएल के लिए। तो जीएल के लिए ऐसे कंटेंडर के बारे में दोस्तों जिसका सिलेक्शन आप परसेंटेज कम हो बट वो प्लेयर अच्छा हो, ऐसे प्लेयर के बारे में अगर इंफॉर्मेशन मिल जाए दोस्तों, या दोस्तों मैं तो हमेशा चाहता हूं दोस्तों ऐसे प्लेयर को जनता इग्नोर कर दे, पब्लिक इग्नोर कर दे, क्योंकि यही प्लेयर होते हैं दोस्तों जो जीएल में हमारा हमारे लिए अच्छा कर सकते हैं। तो आप इन दोनों को किस तरीके से यूटिलाइज करते हो, स्पेशली यहाँ से जे इस्लाम ए हक को, ये आपके ऊपर है। मोहम्मद मिथुन आपकी स्मॉल लीग टीम में होने चाहिए। तो अभी के लिए विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं मोहम्मद मिथुन के साथ जाने वाला हूँ। बात करेंगे दोस्तों बैटिंग सेक्शन से, तो यहाँ से तमीम इकबाल की बात करें तो इस टीम के बेस्ट, बेस्ट बैट्समैन है दोस्तों। तमीम इकबाल के कैरियर की बात करें तो लेफ्ट हैंडेड बैट करते हुए आपको दिख जाएगा।
इसका एवरेज इकतीस दशमलव तीस तीन का है दोस्तों। टी ट्वेंटी कैरियर इनका इकतीस दशमलव तीन का एवरेज है। लास्ट मैच की बात करें तो पचपन रन किए थे, उससे पहले वाले मैच में फोर्टी सेवन, उससे पहले वाले मैच में बीस रन, उससे पहले वाले मैच में बत्तीस रन। तो दोस्तों ये बहुत अच्छे फॉर्म में है, प्लस इनका कैरियर भी शानदार है दोस्तों। उसके साथ साथ ये नंबर एक मतलब ओपन करते हुए आपको दिख जाएंगे, तो मस्ट पिक ऑप्शन है, जनता के कप्तान है, आपकी टीम में होने चाहिए। तो यहाँ से तमीम इकबाल एक मस्ट पिक ऑप्शन बन जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों फरहाद हुसैन की। तो फरहाद हुसैन आपको राइटी बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। टी ट्वेंटी के कैरियर की बात करें तो बीस दशमलव तीन का इनका टी ट्वेंटी का एवरेज है, तैंतीस मैचेस खेले हैं। बात करें इनके फॉर्म की तो नंबर सात पे बैटिंग करते हुए एक मैच में जीरो बनाए, लास्ट मैच में ये बैटिंग नहीं किए दोस्तों, उससे पहले वाले मैच में तैंतीस रन किए थे नंबर चार पे। तो एक डिसेंट से पिक बन सकते हैं, स्पेशली जीएल में एज अ प्लेयर आप जा सकते हो इनके साथ। बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट आई हुसैन। आई हुसैन की बात करें दोस्तों तो इनका जो टी ट्वेंटी कैरियर है ये आपको राइट हैंडेड बैट करते हुए दिख जाएंगे। टी ट्वेंटी कैरियर की बात करें तो इक्कीस दशमलव जीरो का इनका एवरेज है, प्लस दोस्तों सोलह मैचेस खेले हैं, अट्ठारह रन किए थे लास्ट मैच में, उसके बाद नौ रन किए थे, उससे पहले तीन रन किए थे, ओपन करते हुए आपको दिख जाएंगे। तो एक डिसेंट से पिक हो सकते हैं, स्पेशली इनका कैरियर जो इक्कीस का एवरेज है दोस्तों। तो अगर आपको रिस्क लेना है तो यहाँ से आई हुसैन स्मॉल लीग के लिए अच्छा कर सकते हैं। बट सिलेक्शन आप परसेंटेज आप देखते चलना, अट्ठारह परसेंट इनका सिलेक्शन है दोस्तों, तो आप चाहो तब रिस्क ले सकते हो, क्रेडिट भी इनकी बहुत ज़्यादा है। बात करें आर तालुकदार की दोस्तों, तो आर तालुकदार की कैरियर की बात करें तो इनका T twenty career right handed bat करते हुए आपको दिख जाएंगे। ये दोस्तों इनके टी ट्वेंटी कैरियर का जो एवरेज है उन्नीस दशमलव एक का एवरेज है। आपको ये, ये बंदा दोस्तों नंबर दो तीन पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच में चार रन, उससे पहले वाले मैच में आठ रन, उससे पहले वाले मैच में उन्नीस रन, उससे पहले वाले मैच में छब्बीस रन, उससे पहले वाले पच्चीस रन। उन्नीस का कैरियर है दोस्तों, उन्नीस के एवरेज का इनका कैरियर है। आप इनका रिसेंट फॉर्म भी देख सकते हो, प्लस दोस्तों आप इनका सिलेक्शन आप परसेंटेज भी देख सकते हो। तो आप यहाँ से क्या कर सकते हो, यहाँ से आप चाहो तो तमीम इकबाल, आई हुसैन को ट्राई कर सकते हो, फरा यहाँ से तालुकदार को ड्रॉप कर सकते हो। बट दोस्तों सामने की जो बॉलिंग है बहुत ही कमज़ोर है, तो ऐसे बैट्समैन कभी भी अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि सामने की टीम मुझे वीक लग रही है थोड़ा सा। बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट ये मजुमदार, मुझे नहीं लगता ये खेलेंगे, खेल देंगे भी तो ये स्मॉल लीग के पिक नहीं होने वाले हैं। आर हसन की बात करें, स्मॉल लीग में इग्नोर कर सकते हो, जीएल में हाँ दोनों को एज अ प्लेयर ट्राई कर सकते हो। एस रहमान की बात करेंगे दोस्तों, तो एस रहमान दोस्तों यहाँ से इनके कैरियर की बात करें तो लेफ्ट हैंडेड बैट करते हुए आपको दिख जाएंगे। प्लस छः मैचेस टी ट्वेंटी के खेले हैं, चौदह दशमलव सात का इनका टी ट्वेंटी का एवरेज है। लास्ट मैच में इकतीस रन किए थे, उससे पहले वाले मैच में नौ रन किए थे, उससे पहले वाले मैच में छः रन किए थे। ओपन करते हुए आपको दिख जाएंगे एस रहमान। तो ये एक डिसेंट से पिक हो सकते हैं, स्पेशली स्मॉल लीग के, मुझे ऐसा लगता है। तो स्मॉल लीग का यहाँ से पिक जो बनने वाले हैं दोस्तों एस रहमान, इनका टी ट्वेंटी का कैरियर जो है वो है दोस्तों चौदह दशमलव सात का। और यहाँ से बात करेंगे दोस्तों आई हुसैन की। आई हुसैन का टी ट्वेंटी कैरियर है दोस्तों, यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे कि आई हुसैन का जो टी ट्वेंटी कैरियर है वो इक्कीस का एवरेज है, सोलह मैचेस खेले हैं। प्लस ये बंदा आपको आई हुसैन ओपन करते हुए दिख जाएगा। और यहाँ से एस रहमान की बात करें दोस्तों तो ये बंदा आपको ओपन करते हुए दिख जाएगा। दोनों ही फ्लॉप चल रहे हैं दोस्तों, फॉर्म बिल्कुल भी नहीं है। बट अगर आप मुझसे पूछो तो यहाँ पे देख सकते हो सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बहुत हाई है। मैं एस रहमान के ऊपर रखूँगा आई इम्तियाज को, आई हुसैन को मैं एस रहमान से ऊपर रखने वाला हूँ आई हुसैन को। तब आपको डिसाइड करना है कि एस रहमान के साथ जाना है या आई हुसैन के साथ जाना है। एस हुसैन की बात करें दोस्तों तो Salman Hussain left right handed bat करते हैं दोस्तों। टी ट्वेंटी कैरियर इनका उन्नीस दशमलव चार का एवरेज है दोस्तों। ये बहुत बार not out गए हैं, इसलिए इनका कैरियर उन्नीस दशमलव चार का एवरेज है। नंबर पाँच पे बैटिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे। प्लस दोस्तों ग्यारह रन किए थे लास्ट मैच में, उससे पहले वाले मैच में सात रन, उससे पहले वाले मैच में चौदह रन किए थे। तो ये एक जीएल के पिक है, आप जीएल में जरूर ट्राई करना ऐसे प्लेयर को। यहाँ से डी हुसैन आर्मिया खेलेंगे नहीं। एम अराफात की बात करें दोस्तों तो ये आपको लेफ्ट हैंडेड बैट करते हुए दिख जाएंगे। सात टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं दोस्तों, इक्कीस दशमलव दो का एवरेज है। बट दोस्तों ये आपको नंबर पाँच पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे। अट्ठारह रन किए थे जो मैच खेले थे ये दोस्तों। यहाँ से ये जीएल के पिक बन सकते हैं, ये भी, ये भी, तो ऐसे प्लेयर को आप जीएल में जरूर ट्राई करना। तो अब यहाँ से दोस्तों हम लोग किस तरीके से बैट्समैन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तमीम इकबाल फिक्स है, इनके साथ हमको जाना है। अब बात करते हैं तालुकदार की। तालुकदार के साथ इसलिए मैं जा रहा हूं दोस्तों कि तालुकदार ये नंबर दो ओपन करने लास्ट दो मैच से ओपन कर रहे हैं, नहीं तो उससे पहले वाले मैच में ये नंबर तीन पे बैटिंग किए थे। तो नंबर दो नंबर तीन पे ये खेल सकते हैं दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है। प्लस दोस्तों इनका टी ट्वेंटी कैरियर उन्नीस रन है, उन्नीस का एवरेज है। उसके साथ साथ लास्ट मैच में दोस्तों चार रन किए थे, आठ रन किए थे। फॉर्म में बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन सामने की टीम की जो बॉलिंग है दोस्तों मुझे थोड़ा सा वीक लग रही है, तो ये अच्छा कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं तालुकदार के साथ जाने वाला हूँ। अब बात करते हैं दोस्तों आई हुसैन या यहाँ से एस हुसैन, एस रहमान, यह आपकी कॉल होगी। एस रहमान के टी ट्वेंटी कैरियर की बात करें तो एस रहमान का जो टी ट्वेंटी कैरियर है दोस्तों इनका जो टी ट्वेंटी कैरियर है वो है दोस्तों चौदह दशमलव सात का एवरेज। एस रहमान का लास्ट मैच में इकतीस रन किए थे, नौ रन किए थे और छः रन किए थे, ये ओपन करते हुए दिखेंगे। आई इम्तियाज हुसैन की बात करें दोस्तों तो इम्तियाज हुसैन का जो टी ट्वेंटी कैरियर है इम्तियाज हुसैन का वो इक्कीस का है दोस्तों। प्लस ये भी आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे। लास्ट मैच में ये बंदा अट्ठारह रन किया था, उससे पहले नौ रन किया था, उससे पहले तीन रन किया था। तो अब आपको डिसाइड करना है, पॉइंट फाइव क्रेडिट का डिफरेंस है, बट ये प्लेयर अच्छा है दोस्तों एज कंपेयर यहाँ से एस रहमान। फिर भी मैं पॉइंट फाइव क्रेडिट अपनी सेव करूंगा, यहाँ से एस रहमान के साथ जाऊंगा। अब बात करते हैं दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन की। तो दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में मेहदी हसन मिराज कुछ भी हो बंदा टीम में होना चाहिए, स्पेशली स्मॉल लीग में तो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। राइट हैंडेड बैट करते हैं दोस्तों ये, प्लस ऑफ स्पिन बॉलिंग कराएंगे। पचासी टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं, पंद्रह दशमलव आठ का एवरेज है और पचपन विकेट लिए हैं। उसके साथ साथ दोस्तों ये बंदा नंबर तीन या नंबर दो ओपन करते हुए भी आपको दिख सकते हैं। लास्ट मैच में चार रन किए थे, प्लस जीरो विकेट लिए थे, दो ओवर कराए थे, पावर प्ले में बॉलिंग करा सकते हैं ये। प्लस दोस्तों उससे पहले वाले मैच में चौवन रन किए थे, प्लस एक विकेट लिए थे, तो एक डिसेंट ऑप्शन बन सकते हैं। स्पेशली अगर आपको रिस्क लेना है तो एज ए कैप्टन जा सकते हो। एक अच्छे पिक यहाँ से निकल के आ रहे हैं मेहदी हसन मिराज। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ से मासूम खान की। मासूम खान के टी ट्वेंटी कैरियर की बात करें तो राइट हैंडेड बैट करते हुए आपको दिख जाएंगे, प्लस मीडियम फास्ट बॉलिंग कराते हैं दोस्तों। ग्यारह टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं, ये बंदा एक सौ अड़तीस रन किया है, तेईस का एवरेज है दोस्तों, छः विकेट लिया है, ग्यारह मैचेस में छः विकेट लिया है। बट इसका रिसेंट फॉर्म बहुत ही शानदार है दोस्तों, पंद्रह रन किया था, नंबर छः पे बैटिंग करने आएगा ये बंदा। दोस्तों लास्ट मैच में ये पंद्रह रन किए थे, उससे पहले वाले मैच में ये बंदा दो विकेट लिया था, प्लस चार ओवर कराया था। उससे पहले वाले मैच में दो विकेट लिया था, चार ओवर कराया था, और यहाँ पे एक विकेट लिया था, चार ओवर कराया था। सबसे बड़ी बात दोस्तों ये बंदा आप देख सकते हो यहाँ से चार ओवर पक्का कराएगा, तो चार ओवर कराने वाले बॉलर को ड्रॉप करना, स्पेशली मुझे ऐसा लगता है मासूम खान यहाँ विकेट लेस आने वाले हैं स्पेशली इस मैच में, मुझे ऐसा लगता है दोस्तों। बट मैं इन पे रिस्क नहीं लूँगा, स्पेशली स्मॉल लीग में मैं इनके साथ जाने वाला हूँ। बट एज अ वीसी इनका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बहुत हाई है। अब दोस्तों मासूम खान के बारे में थोड़ा सा हम लोग डीप में जानते हैं। ग्यारह मैचेस खेला है, छः विकेट लिया है, और छः विकेट ये इसी टी ट्वेंटी ढाका में लिए हैं दोस्तों, इसी साल लिए हैं, मतलब ये जो लीग चल रही इसी में लिए हैं। और नंबर छः पे बैटिंग करने आएंगे और सामने की टीम की बैटिंग दोस्तों हम तमीम इकबाल को एज ए कैप्टन बना रहे हैं। अब तमीम इकबाल हमारा एज ए कैप्टन है, अगर हम इनको एज ए वीसी ट्राई करते हैं पावर प्ले में बॉलिंग करा सकते हैं ये, स्पेशली मासूम खान।
तो दोस्तों ये तमीम इकबाल को आउट करें तभी हमको ये अच्छा ठीक ठाक पॉइंट दे सकते हैं। तो मेरा लॉजिक ये है दोस्तों यहाँ पे कि मासूम खान तभी अच्छा कर सकते हैं जब हमारा कप्तान फ्लॉप हो जाए, तब ये अच्छा कर सकते हैं। उस कंडीशन में मैं इनको एज एज अ वीसी क्यों बनाऊँ, मैं चाहता हूँ कि मेरा कप्तान फ्लॉप ना हो। ये मैं सोच के जा रहा हूँ कि मेरा कप्तान अच्छा करेगा, स्पेशली हेड टू हेड में। तो जब मेरा कप्तान तमीम इकबाल अच्छा करेगा दोस्तों तो ये वहाँ से फ्लॉप हो जाएंगे। बैटिंग में कुछ कर सकते हैं, बट बैटिंग में दोस्तों इनके बॉलर्स बहुत ही तगड़े हैं PBCC के, मुझे नहीं लगता कि ये बैटिंग में उतना सर्वाइव कर पाएंगे। तो यहाँ से आप चाहो तो जा सकते हो, प्लेयर मेरी टीम में होंगे हंड्रेड परसेंट दोस्तों, बट मैं इनको एज अ बीसी नहीं ट्राई करने वाला हूँ। ये पाँच विकेट ले लें और हंड्रेड रन कर दें, ये बात की बात है, लेकिन मैं इनके साथ बिल्कुल भी नहीं जाने वाला हूँ एज अ वीसी। एन इस्लाम की बात करते हैं दोस्तों, एन इस्लाम के पहले कैरियर की बात करते हैं। ये बंदा राइट हैंडेड बैट करता है, प्लस ऑफ स्पिन बॉलिंग कराता है दोस्तों। लास्ट मैच की बात करें तो लास्ट मैच में नंबर छः पे बैटिंग करने आ रहे हैं दोस्तों, ये नंबर छः पे बैटिंग करने आ रहे हैं। ये बंदा सोलह रन किया, प्लस जीरो विकेट लिया, चार ओवर कराया। फिर दोस्तों लास्ट मैच में तेरह रन किया, नंबर सात पे बैटिंग करने आए थे, दो विकेट लिया और टू पॉइंट टू ओवर कराया। फिर उससे पहले वाले मैच में पाँच रन किया, प्लस नंबर छः पे बैटिंग करने आया था, एक विकेट लिया, चार ओवर कराया। तो समथिंग ये चार ओवर करा सकते हैं। तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है इनकी बैटिंग आने वाली नहीं है, मुझे ऐसा लगता है नंबर छः नंबर सात पे बैटिंग करेंगे। फर्स्ट बैट करते हैं तब बात की बात होगी। प्लस दोस्तों उसके साथ साथ ये बंदा आपको पावर प्ले में बॉलिंग कराते हुए दिख सकते हैं, तो विकेट ले सकते हैं। मेरा ऐसा मानना है कि विकेट ले सकते हैं। बट दोस्तों मैं इनके प्लेस पे क्या एक प्रॉपर बैट्समैन या क्या एक प्रॉपर बॉलर के साथ नहीं जा सकता, हम लोग ये चीज़ें नहीं कर सकते, कर सकते हैं दोस्तों। प्रॉपर बॉलर कौन सा है उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, बट ये प्लेयर अभी स्मॉल लीग के टीम में मेरे नहीं दिखने वाला है। बहुत बड़ा रिस्क होगा, सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बयासी परसेंट है, बट थोड़ा सा लॉजिक है, उस लॉजिक को मैं फॉलो करना चाहता हूं दोस्तों, स्पेशली हेड टू हेड में। अगर आपको जाना है सेफ तो आप अपनी टीम में रख लेना, बट मेरी टीम में आपको नहीं दिखने वाले हैं। यहाँ से कपाली की बात करें, ये जीएल के बहुत बड़े पिक होने वाले हैं, ध्यान रखना। कपाली के कैरियर की बात करें दोस्तों तो लेफ्ट हैंडेड बैट करते हुए दिख जाएंगे, प्लस लेग स्पिन बॉलिंग कराएंगे, नंबर सात पे बैटिंग करने आएंगे। ग्यारह रन किए थे, एक विकेट लिए थे लास्ट मैच में, तीन ओवर कराए थे। उससे पहले वाले मैच में छः रन किए थे, प्लस ये जीरो विकेट लिया था, चार ओवर कराया था। तो ये दोस्तों मिनिमम चार ओवर करा सकता है कपाली, और सामने की टीम थोड़ा सा वीक है तो विकेट निकाल सकते हैं। तो बहुत अच्छे पिक हैं जीएल के। जीएल में कप्तान वाइस कप्तान जरूर ट्राई करना। एम हुसैन जीएल में ट्राई करना दोस्तों। एम हुसैन को मोनिर हुसैन मस्ट जीएल के बहुत बड़े कप्तान के पिक होने वाले हैं। क्यों होने वाले हैं दोस्तों? क्योंकि ये बंदा left arm leg spin bowling कराएगा, सामने राइट ही भरे हैं, विकेट लेने के चांसेस है। उनतालीस टी ट्वेंटी मैचेस में दोस्तों तैंतीस विकेट लिया है। पावर प्ले में बॉलिंग कराते हैं, प्लस डेथ में भी बॉलिंग करा देते हैं, तो एक बहुत ही अच्छे पिक बन जाते हैं मोइसिर खान, मोइसिर हुसैन। इनको जरूर ट्राई करना दोस्तों जीएल में, एज ए प्लेयर ही जाना, बट ट्राई जरूर करना। अब के अहमद की बात करेंगे दोस्तों। इस बंदे को पिछले मैच में मैं बोला था एज ए कैप्टन जरूर ट्राई करना इन जीएल, और मेरी हेड टू हेड टीम में दिखने वाले हैं अगर ये फर्स्ट बॉल करते हैं तब। और दोस्तों पिछले मैच में तीन विकेट लिया था और सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ इसका छः परसेंट था। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें होती है, इफेक्ट डालती है स्पेशली हेड टू हेड में। जब आप पूरा सुनोगे, पूरा देखोगे, हंड्रेड परसेंट आपके लिए कुछ ना कुछ निकल के आने वाला है। तो के अहमद की बात करेंगे दोस्तों, तीन विकेट लिए थे, चार ओवर कराए थे, एक विकेट लिए थे, चार ओवर कराए थे, दो विकेट लिए थे, चार ओवर, मतलब हर मैच में विकेट लेके आ रहा है। तो मेरी टीम में आपको दिखने वाले हैं, स्पेशली इनके कैरियर की बात करें तो मीडियम फास्ट बॉलिंग कराते हैं, सत्ताईस टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं और दोस्तों पैंतीस विकेट लिया है, मतलब पर मैच एक विकेट ये एटलीस्ट निकाल ही देते हैं। तो मुझे ऐसे बॉलर चाहिए जो एक विकेट निकाल दे। अगर आपको ड्रॉप करना है ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि सामने की टीम की बैटिंग अच्छी है, तो थोड़ा सा अगर आपको रिस्क लेना है तो यहाँ से ड्रॉप भी कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आप स्पेशली हेड टू हेड में इनके साथ कर सकते हो। आज के मैच में मैं बोलूँगा इनको ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि मुझे नहीं लगता ये उतना बड़ा थ्रेट होने वाले हैं स्पेशली PBCC के सामने। हाँ, आप इनको जीएल में as a captain vice captain try करना अगर आप ड्रॉप करते हो तब। अब दोस्तों यहाँ से जो मेरी टीम में आपको दिखने वाले हैं स्पेशली मेहदी हसन मिराज और यहाँ से मासूम खान, क्योंकि दोस्तों ये बंदा नंबर छः चार पे बैटिंग कर सकता है, सॉरी छः पे बैटिंग करेगा प्लस चार ओवर पक्का कराएगा और लगभग लगभग हर एक मैच में विकेट लिया है। और यहाँ से के अहमद मेरी टीम में आपको दिखने वाले हैं। यहाँ से जिस प्लेयर को मैं इग्नोर किया हूँ एन इस्लाम को, बहुत बड़ा थ्रेट है बट मैं इग्नोर किया हूँ। इनके प्लेस पे दोस्तों मैं आपको बता दूँ, इनके प्लेस पे या तो मैं एक प्रॉपर बॉलर के साथ जाऊँगा या तो एक प्रॉपर बैट्समैन के साथ जाऊंगा। अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो आप ट्राई कर सकते हो, हो सकता है ये पाँच से छः विकेट निकाल दें, ये भी हो सकता है दोस्तों। तो थोड़ा सा रिस्क लेने के लिए बचना। बैकअप टीम में एज ए कप्तान वाइस कप्तान जरूर ट्राई करके जाना। अगर ये हेड टू हेड में फ्लॉप होते हैं तो बैकअप टीम हमको कवर करा दे। तो दोस्तों यहाँ से बॉलिंग सेक्शन से बात करेंगे आर हुसैन की। दोस्तों इस प्लेयर को मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि रूबेल हुसैन पे इतना कम सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज क्यों है। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कराएगा दोस्तों, पावर प्ले में बॉलिंग कराएगा प्लस डेथ में बॉलिंग कराएगा। एक सौ अट्ठाईस टी ट्वेंटी मैचेस खेला है, एक सौ उनसठ विकेट निकाल दिया है दोस्तों।
बात करें दोस्तों इसके परफॉर्मेंस की, लास्ट मैच में जीरो विकेट लेके आ रहा है, चार ओवर किया था, उससे पहले वाले मैच में चार विकेट लिया था, चार ओवर कराया था। इतना कम यार सिलेक्शन परसेंटेज, यहाँ से आप देख सकते हो एन इस्लाम का सिलेक्शन परसेंटेज इतना हाई और यहाँ से रुबेल हुसैन का सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज सिर्फ फिफ्टीन परसेंटेज, क्यों? तो मैं इनके साथ जाऊंगा, अभी फिक्स है दोस्तों। अगर ये बंदा फर्स्ट बैट फर्स्ट बॉल कराएगा मैं इसके साथ जाने वाला हूँ, अगर फर्स्ट बॉल नहीं कराता तब हो सकता है यहाँ से एन इस्लाम या दोस्तों जे इस्लाम, इनके साथ भी मैं हेड टू हेड में जाने वाला हूँ, ये बात ध्यान में रखना। तो बॉलिंग सेक्शन की बात करें, मुस्तफिजुर रहमान, इनके बारे में कुछ बताने को है नहीं दोस्तों, टीम में होने चाहिए। एन हसन की बात करेंगे दोस्तों स्पेशली, तो एन हसन की बात करें दोस्तों तो ये बंदा दोस्तों आपको राइट आर्म ऑफ स्पिन कराते हुए दिख जाएगा। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, लास्ट मैच में जीरो विकेट लेके आ रहा है, दो ओवर कराया, उससे पहले वाले मैच में दो दो विकेट लिया, तीन ओवर कराया, और उससे पहले वाले मैच में चार ओवर में जीरो विकेट लिया था। तो बंदा अच्छा है दोस्तों, बट अगर आपको रिस्क लेना है तो यहाँ से एन इस्लाम के प्लेस पे आप थोड़ा सा रिस्क लेके एस इस्लाम के साथ जा सकते हो, ये चीज़ें कर सकते हो। यहाँ से रुबेल हुसैन एक रिस्क होंगे, एन इस्लाम एन हसन एक रिस्क होंगे, मुस्तफिजुर रहमान और एस इस्लाम। अगर रुबेल हुसैन अच्छे विकेट निकाल दिए तो दोस्तों हमारा रिस्क कवर हो जाएगा, क्लीन सीट हो सकती है ये मैच। तो थोड़ा सा ध्यान से देखना, ध्यान से सुनना या ध्यान से इन सभी को ट्राई करना। दोस्तों यहाँ से स्पेशली मैं बात करूंगा एस इस्लाम की। एस इस्लाम की बात करें दोस्तों तो left arm medium fast bowling कराएगा। अगर ये फर्स्ट बॉल करता है ना तो आप जीएल में एज ए कैप्टन इसके साथ जाना दोस्तों, बहुत ही शानदार पिक है, लेफ्ट आर्म फास्टर बॉलर है, कभी भी विकेट निकाल सकता है। एन एन हसन के कैरियर की बात करें दोस्तों तो right arm off spin bowling कराएंगे, जैसा मैंने बताया अड़तीस मैचों में उनतीस विकेट है, इसलिए मैं इनको ड्रॉप करके चल रहा हूं दोस्तों। बस यही कारण है कि मैं यहाँ से एन हसन को ड्रॉप कर रहा हूँ, एस इस्लाम के साथ जा रहा हूँ। अब मेरे पास नौ क्रेडिट है, नौ क्रेडिट में आप चाहो तो यहाँ से आर हुसैन के साथ जा सकते हो। आर हुसैन के कैरियर की बात करें, left arm leg spin bowling कराएंगे दोस्तों, सामने राइट ही भरे हैं, इस बात को ध्यान में रखना। प्लस तेरह मैचेस खेले, छः विकेट लिए हैं, तो मैं इनको इग्नोर करूंगा, स्पेशली स्मॉल लीग से आए हुसैन को इग्नोर करूंगा। यहाँ से दोस्तों एम सद्दाम के साथ आप जा सकते हो, स्पेशली ये बंदा left arm leg spin bowling कराएगा। प्लस इसके कैरियर की बात करें तो ये बंदा दस लिस्ट मैचेस खेला है दोस्तों और ग्यारह विकेट निकाल दिया है, ग्यारह विकेट निकाल दिया है, तो ट्राई किया जा सकता है इस प्लेयर को। बट यहाँ से जो मेरे पिक होने वाले हैं स्पेशली are Hussain, M Rahman, S Islam, अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तभी एन हसन के साथ जाना, यहाँ से एन हसन के साथ भी जा सकते हो। या दोस्तों यहाँ से अगर आपको सेफ जाना है तो आर हुसैन को ड्रॉप कर दो और यहाँ से एन इस्लाम के साथ जाओ, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। तो यहाँ से जो सेफ टीम होगी दोस्तों मोहम्मद मिथुन होंगे, यहाँ से तमीम इकबाल, आर तालुकदार, एस रहमान और यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन से मिराज होंगे, मासूम खान, एन इस्लाम और के अहमद। और यहाँ से दोस्तों मुस्तफिजुर रहमान, नईम हसन, एस इस्लाम, ये तीन प्रॉपर बॉलर जो चार ओवर कंफर्म कराएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों जो टीम मेरी हो सकती है, स्पेशली are Hussain के साथ मैं जाने वाला हूँ। एन इस्लाम के पेस, प्लेस पे या तो मैं जे इस्लाम के साथ जाऊँगा या तो दोस्तों यहाँ से एन हसन के साथ ही जाऊँगा। बट वो कंडीशन क्या होगी कि जे इस्लाम अगर फर्स्ट बैट करेगा तो हो सकता है मैं जे इस्लाम के साथ जाऊं, या दोस्तों एन हसन अगर सेकंड बॉल करेगा तो हो सकता है मैं एन हसन के साथ जाऊं। स्पेशली मेरा चांस है कि यहाँ मैं चारों बॉलर को कवर करूं, स्पेशली यहाँ पे PBCC के, और ये एक रिस्क होगा। अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो यहाँ से रुबेल हसन को ड्रॉप कर देना और यहाँ से एन इस्लाम के साथ जाना, ये एक सेफ टीम होगी। कप्तान वाइस कप्तान की बात करें तो सेफ कप्तान वाइस कप्तान तमीम इकबाल और यहाँ से दोस्तों मासूम खान सेफ है। बट मासूम खान के आ, के बारे में जो चीज़ें बोला हूँ ध्यान में रखना और थोड़ा सा रिक्सी कप्तान वाइस कप्तान फर्स्ट बॉल करें मुस्तफिजुर रहमान को एज अ वीसी ट्राई कर सकते हो या एज ए कैप्टन मुस्तफिजुर रहमान को ट्राई कर सकते हो अगर फर्स्ट बॉल करते हैं तो, और तमीम इकबाल को एज अ वाइस कैप्टन करके भी जा सकते हो। बट दोस्तों मैं जाने वाला हूं मुस्तफिजुर रहमान के साथ। अगर मुस्तफिजुर रहमान फर्स्ट बॉल करेगा तो मेरा कप्तान होगा और यहाँ से दोस्तों मैं एन इस्लाम को ड्रॉप करूँगा, रुबेल हुसैन के साथ जाऊँगा और हो सकता है एन हसन या जे इस्लाम, यह आपकी कॉल होगी। बट यहाँ से अभी के लिए जे इस्लाम है, एन हसन मेरी टीम में आपको दिखेंगे। बट यहाँ पे आपको डिसाइड करना है, ये चार बॉलर थोड़ा सा बहुत बड़ा रिस्क हो जा रहा है दोस्तों। अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो एन हसन के प्लेस पे एन इस्लाम के साथ जा सकते हो या दोस्तों यहाँ से जे इस्लाम के साथ भी जा सकते हो। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि यहाँ जे इस्लाम के साथ जाऊँ, ये चीज़ें मैं कर सकता हूँ। ये बंदा नंबर चार पे बैटिंग करते हुए आपको दिखेगा तो हो सकता है ये बंदा तीस पैंतीस रन कर दिया दोस्तों तो एक अच्छे पिक, शानदार पिक बन सकते हैं। वही कंडीशन सेम यहाँ पे है एन हसन के साथ। अगर ये बंदा दो विकेट निकाल दिया तो हम लोग लॉस कर सकते हैं, इस बात को ध्यान रखना। तो सेफ टीम में फिर से आपको दिखा दे, सेफ टीम जो होने वाली दोस्तों यहाँ से ये होगी विकेट कीपर सेक्शन से मोहम्मद मिथुन और बैटिंग सेक्शन से तमीम इकबाल, आर तालुकदार, एस रहमान और यहाँ से मेहंदी हसन मिराज, मासूम खान, एन इस्लाम, के अहमद और बॉलिंग सेक्शन से मुस्तफिजुर रहमान, एन हसन, एस इस्लाम। कप्तान वाइस कप्तान, कप्तान सेफ होंगे तमीम इकबाल, सेफ वाइस कप्तान मासूम खान या मेहंदी हसन मिराज, ये आपकी कॉल होगी। अब बात करते हैं अपनी टीम की, तो मेरी टीम जो होगी यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो मोहम्मद मिथुन है और यहाँ से तमीम इकबाल, आर तालुकदार और एस रहमान है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो मेहंदी हसन मिराज, मासूम खान और के अहमद। आपको अगर के अहमद को ड्रॉप करना है तो के अहमद को ड्रॉप भी कर सकते हो, स्पेशली हेड टू हेड में। यहाँ से मेहदी हसन मिराज, मासूम खान, के अहमद और बॉलिंग सेक्शन से मैं चारों बॉलर ट्राई किया हूँ। पीबीसीसी के आर हुसैन है, एम रहमान है, एन हसन है, एस इस्लाम है। हो सकता है मैं एन हसन के प्लेस पे यहाँ से जे इस्लाम के साथ भी चला जाऊँ, क्योंकि मुझे ये प्लेयर अच्छा लगा है, टीम का कप्तान है और रिसेंट फॉर्म भी इनका अच्छा है दोस्तों, तो हो सकता है मैं इनको ट्राई कर लूँ। ये चीज़ें मैं कर सकता हूँ। तो ये एक कॉल आपकी होनी चाहिए, आपको किसके साथ जाना है। अगर यहाँ से फर्स्ट बॉल मुस्तफिजुर रहमान करेगा तो मेरा वीसी होगा, आर हुसैन फर्स्ट बॉल करेगा तो मेरा वीसी हो सकता है। इन दोनों में से मैं किसी एक को एज ए वीसी ट्राई करूंगा या एस इस्लाम को भी ट्राई कर सकते हो। अगर इन तीनों में से कोई भी फर्स्ट बॉल करता है तो आप तीनों में से किसी के साथ जा सकते हो, बट मैं जिसके साथ जाने वाला हूं वो मुस्तफिजुर रहमान होंगे। अगर फर्स्ट बॉल करते हैं तो मेरी वीसी होंगे। या दोस्तों सेफ जाना है तो मेहदी हसन मिराज एक बेस्ट पिक होने वाले हैं, एज ए वीसी आप इनको ट्राई कर सकते हो। एज ए कैप्टन भी आप मुस्तफिजुर रहमान को ट्राई कर सकते हो। अगर ये फर्स्ट बॉल करते हैं तो as a captain, as a vice captain आप इनको ट्राई कर सकते हो। Tamim Iqbal as a captain, as a vice captain ये सेफ होने वाले हैं। एज ए वाइस कप्तान, एज ए कैप्टन ये सेफ होने वाले हैं, तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। तो फिर से आपको अपनी टीम बता दें दोस्तों, विकेट कीपर सेक्शन से मोहम्मद मिथुन, बैटिंग सेक्शन से तमीम इकबाल, तालुकदार रहमान और ऑलराउंडर सेक्शन से मेहदी हसन मिराज, एम खान, एन इस्लाम रिक्स है। इनको सेफ कैसे जाना है आप, मैं सारी चीज़ें बता चुका हूं, आप चाहो तो सेफ जा सकते हो। के अहमद बॉलिंग सेक्शन से यहाँ पे दोस्तों आर हुसैन, मुस्तफिजुर रहमान, एस इस्लाम, ये कॉल अभी मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा हूं दोस्तों। एन हसन या यहाँ से, यहाँ से दोस्तों जे इस्लाम, ये कॉल मैं लास्ट मोमेंट पे लूँगा। अगर ये बंदा सेकंड बॉल करेगा तो मेरी टीम में आपको दिख जाएगा। अगर ये बंदा फर्स्ट बैट करे, सॉरी, अगर ये बंदा आ, वो आ, दोस्तों अगर ये बंदा सेकंड बैट करेगा तो मेरी टीम में आपको दिख जाएगा एन हसन। अगर एन हसन सेकंड बॉल नहीं करते हैं तो मैं यहाँ पे जे इस्लाम के साथ जाने वाला हूँ। क्लियर कट है दोस्तों कि जे इस्लाम अगर यहाँ से दोस्तों एन हसन अगर एन हसन अगर सेकंड बैट करेंगे तो मैं इनको ड्रॉप कर दूँ, सेकंड बॉल करेंगे तो मैं इनके साथ जाऊंगा। अगर यहाँ से एन हसन फर्स्ट बॉल करेंगे तो मैं जे इस्लाम के साथ एक और बॉलर बैट्समैन को ट्राई कर, ट्राई करूंगा, स्पेशली के एस के एस का। तो ये सारी चीज़ें मैं कर सकता हूँ, तो आप जाना चाहो जा सकते हो। मेरे कप्तान वाइस कप्तान मुस्तफिजुर रहमान और तमीम इकबाल होने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। दोस्तों 30 मिनट लगातार बोल रहा हूँ बिना किसी गैप के या बिना एडिट के दोस्तों, इसीलिए मैं बीच बीच में फंस जाता हूं दोस्तों। आप कभी 30 मिनट बोल के देखो, 100% मुंह सूख जाएगा दोस्तों, गला सूख जाएगा।
बट मैं लगातार बोलता हूँ दोस्तों, एडिट करना नहीं आता, हो सकता है ला बाद में दोस्तों सीख लूँ। और ये सारे जो एरर होते हैं दोस्तों, ये सारे मैं अवॉइड करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो जो मिस्टेक हुई है दोस्तों उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, बट मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश किया हूँ कि आपको एक अच्छी टीम बना के दे सकूँ। तो प्रेडिक्शन ध्यान से सुनना, सारी चीज़ें बताई गई हैं। उसके बाद दोस्तों आपका लक या आपका लास्ट डिसीजन ही आपका डिसीजन होगा कि आपको विन करना है या लॉस करना है। उसके साथ साथ मैं फिर से आपको एक बार टीम दिखा दूं। मोहम्मद मिथुन बैटिंग सेक्शन से तमीम इकबाल, तालुकदार रहमान, ऑलराउंडर सेक्शन से यहाँ मेहदी हसन मिराज और यहाँ से मासूम खान, खलील के अहमद और यहाँ से बॉलिंग सेक्शन से आर हुसैन, एम रहमान, एस इस्लाम, ये मेरी टीम है। कप्तान वाइस कप्तान मोहम्मद मुस्तफिजुर रहमान और तमीम इकबाल कप्तान वाइस कप्तान हो सकते हैं। यहाँ से दोस्तों मैं जो रिस्क लिया हूँ एन हसन को, मैं अगर ये सेकंड बॉल करेंगे तो मैं एन हसन को एज ए बॉलर टीम में ऐड कर लूँगा, नहीं तो मैं यहाँ से जे इस्लाम को ट्राई कर लूँगा। ये सारी चीज़ें मैं कर सकता हूँ। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and best of luck. Thank you दोस्तों।